हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं उम्मीद करता हूँ एकदम मस्त होंगे, मजे में होंगे और ऑल द बेस्ट आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। चलिए अब इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एडवांस अकाउंटिंग में हम किस चीज़ का ध्यान रखें ताकि हमारी एग्जाम्पशन है वो श्योर श्योर आ सके। देखिए, मैं एक बात हमेशा बोलता हूँ कि अकाउंट्स है वो मेरा सेवियर है ग्रुप वन का। अगर ग्रुप वन में देखो क्या होता है, कुछ पेपर कई बार ऊपर नीचे आ जाते हैं, आप इंटर लेवल पे आपको पता ही होगा icai के एग्जाम्स का। तो अगर आपका दूसरा एग्जाम हल्का फुल्का ऊपर नीचे हो जाता है तो एडवांस अकाउंट आपको सरप्लस देता है। सेकंड क्या होता है, अगर देखो आपके एडवांस अकाउंट में 80-90 आ जाते हैं तो 50 से कितना ऊपर गया आपका 30-40 मार्क्स। दूसरे सब्जेक्ट में बाई चांस 5 या 10 नंबर नीचे चला गया, अगर आपके 40 आ गए, नेट 40 पास होने के लिए तो मेरे को चाहिए चाहिए, तो उसमें 10 मार्क्स का आपको गैप है वो कंप्लीट करना पड़ेगा। वो 10 मार्क्स का गैप आपका एडवांस अकाउंट कंप्लीट करेगा। चलिए अब इस वीडियो में मैं अपनी सर्टिफाइड कॉपी भी शेयर करूंगा जिससे आपको कुछ टिप्स मिल जाए और आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरीके से कर सकते हैं। पहले हम डिस्कस कर लेते हैं क्या, देखो ये हमारी स्टे-, अ, वो है वेटेज। वेटेज में इन्होंने साफ मेंशन किया है फाइव टू टेन परसेंट का डेविएशन रह जाता है, तो हम उसको देखते हैं। अब देखिए आपके इसमें, अ, इसने बोल दिया कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है वो आपके, अ, यहाँ लिखा हुआ है सिक्सटी परसेंट की है, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट। अब देखिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत ईजी होते हैं, ईजी इन द सेंस छोटे होते हैं, लिखने में ईजी होता है, समझने में काफी ईजी है, और ऊपर से ये एक ऐसी चीजें हैं जिन्हें हम माइंड में बैठे बैठे कभी भी रिवाइज कर सकते हैं। कि A S two, uh, inventory, inventory के अंदर दो मेथड है, इसकी वैल्यूएशन ऐसे करनी है, कॉस्ट आना भी इसकी इस तरीके से करनी है, कैश फ्लो इस तरीके से बनती है, कंटीजेंसीज को हम ऐसे करते हैं। मीन्स इन्हें हम बैठे बैठे कभी भी किसी टाइम भी कहीं हम घूमने जा रहे हैं, फिरने जा रहे हैं, या हम इसके आपका एक सबसे बेस्ट तरीका बताऊं, आपका एक दिन जाएगा बट दीवार पे चार्ट लगा लीजिए, उस चार्ट के ऊपर एक तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और उसका नाम, अगर आप क्वेश्चंस को उसके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से यूज करेंगे एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेगा, बट एग्जामिनर को लगेगा कि ये बंदा पढ़ के आया हुआ है, इसे अच्छे तरीके से नॉलेज होगी, तो कई बार अगर थ्योरी क्वेश्चन है वो चेक कर देता है। ऑन द अदर हैंड दूसरा बंदा जो नहीं लिखता, ऐसा नहीं है कि उसके मार्क्स कटेंगे, बट एग्जामिनर को लगता है कि यार ये डायरेक्ट स्टार्ट कर रहा है, एक बार मैं इसका पूरा रीड कर लेता हूँ, तो एक प्लस पॉइंट वाली बात हो जाती है, तो वहाँ आपको हेल्प मिलेगी। तो जब भी आप रूम में आएंगे जाएंगे आपके माइंड के सामने रहेगा कि यार मैं ये पढ़ लेता हूँ, एक बार आपने पूरा पढ़ा, याद नहीं करना, सिर्फ रूम में आए देख लिया, रूम से गए फिर एक बार आपने देख लिया, आपने वहां लिख दिया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड उसका नाम और थोड़ी थोड़ी समरी डाल के लिख दो ताकि आपको पूरी बुक खोलने की नीड ही ना पड़े, अपना आते जाते आपका पूरा एडवांस अकाउंट रिवाइज हो जाए। अब आपका फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट यहाँ लिखा हुआ है, फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी फाइव। अब कई जने बोलते हैं क्या मैं ब्रांच अकाउंटिंग को छोड़ देता हूँ, बट यार एक चीज ध्यान से समझो, five to ten percent marks inter में एक एक मार्क्स की बहुत वैल्यू है, वो आपको पोस्ट रिजल्ट पता चलेगा। तो मैं अब भी बोलता हूँ कि छोड़ के कुछ नहीं जाना, अभी मैं सर्टिफिकेट कॉपी दिखाऊंगा आपको, उसमें एडवांटेज पता चलेगी कि स्टेप मार्क्स कैसे मिलते हैं। हाँ स्टेप मार्क्स मिलते हैं। अभी देखो आपको बैलेंस शीट बनानी है, बैलेंस शीट में सीधा क्या होता है, आपको कुछ एडजस्टमेंट्स दी हुई है, एक एक एडजस्टमेंट उठानी है, उनकी करनी है। कई जने क्या करते हैं वो पूरा क्वेश्चन रीड करने लग जाते हैं, बट पूरा क्वेश्चन ना संभलता नहीं है।
और मेन बात क्या होती है, जब भी आपको एग्जम्पशन चाहिए, अब देखो स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट मिलता है, आप चाहे तो पंद्रह मिनट में एक क्वेश्चन रीड कर लो जिसका कुछ बेनिफिट नहीं होना वाला। होता क्या, आप पंद्रह मिनट में आप आइडेंटिफाई कर लो कि मेरे बस में कौन से हैं। बस में इन द सेंस क्या बोलता हूँ, कई बार जैसे क्या होता है, हमें लगता है कि मुझे ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये क्वेश्चन, ये चैप्टर अच्छे तरीके से आता है, बट उसमें कुछ एडजस्टमेंट ये उल्टी सीधी डाल देते हैं जो कि होना नॉर्मल है। तो हमें लगता है कि क्वेश्चन मैं कर लूँ, हम हेडिंग देख के छोड़ देते हैं चैप्टर की, अरे मैं संभाल लूँगा, इस वाले को छोड़ देता हूँ, मेरे को गंदा लगता है। But on the reality ground क्या हो जाता है, कई बार जो चैप्टर आपको आता है उसमें कुछ उल्टी सीधी इन्होंने टेक्निकल डाल दी एडजस्टमेंट, वो संभालने में नहीं आ रही। ऑन the other hand दूसरा चैप्टर जो आप छोड़ने की प्लानिंग कर रहे हैं, उसमें इन्होंने इतना ईजी क्वेश्चन डाल दिया जिसको आप खड़े पैर अटेम्प्ट करके फुल मार्क्स ला सकते हैं। तो उन पंद्रह मिनट में एक बार आँखों से पूरा पेपर को स्कैन करना है कि मेरे बस में क्या है, मेरे बस में क्या नहीं है। जो आपके बस में है, जो आपको क्या लगता है कि यार इसको मैं लिखूँगा, इसमें श्योर शॉट मेरे फुल मार्क्स आएँगे, पहले आप उनको अटेम्प्ट कीजिए। अटेम्प्ट इन द सेंस, अब इसमें क्या क्वेश्चन आता है कि मैं फर्स्ट का ए सेकंड का बी ऐसे मिक्स मत करिए यार, एग्जामिनर को परेशान नहीं करना हमने कि यार तू बार बार दुखी होएगा। वो चेक कर देंगे, कई एग्जामिनर बहुत अच्छे होते हैं दिल के, वो कर देते हैं चेक, बट हमने परेशान नहीं करना, उन्हें सिंपल जितना हो सके उतना सिंपल हमें देना है। तो आप अगर आपको फर्स्ट स्टार्ट करना फर्स्ट कीजिए, सेकंड करना सेकंड कीजिए, बट सारे पार्ट्स रिकमेंडेड है कि आप एक जगह कर दिए, कंपल्शन नहीं बोल रहा, रिकमेंडेड जितना आप इजी उनके लिए करेंगे। चलिए अब मैं आपको आंसर शीट भी दिखा देता हूँ एक। ये मेरी आंसर शीट है इंटर की। अब इसमें देख सकते हैं आप, अ, मेरे सिक्सटी वन थे, मेरे अकाउंट्स में भी एग्जाम्पशन थी सिक्सटी सिक्स थे और एडवांस अकाउंट में भी सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी वन है इसमें। अब इसमें देखिए मैंने पहला क्वेश्चन स्टार्ट किया कंसोलिडेशन का, क्योंकि मेरे को कंसोलिडेशन दिल से बहुत अच्छा लगता था, बहुत ईजी चैप्टर होता है। जैसे आपने ए एस फोर्टीन है अमलगमेशन, तो इनमें लोगों को लगता है कि यार ये टेक्निकल है, लेंथी है, या जितना लेंथी है ना दिखता है उतना रियलिटी में नहीं है। बैलेंस शीट बनाना बहुत ईजी होता है। तो अब ये देखिए, अब मेन रिटर्न प्रैक्टिस कीजिए, return practice in the sense, अब एक चीज देख सकते हैं, बैलेंस शीट किस कंपनी की है, किस डेट को मैं बना रहा हूँ, रुपीज का सिंपल, ये छोटी छोटी रुपीज का नहीं लगाया, क्या पता वो आधा नंबर काट ले। बैलेंस शीट किसके ये नहीं लिखा, आधा नंबर काट ले, डेट नहीं लिखा, आधा नंबर काट ले। अब आप एक चीज नोटिस करिए कि आपको हर चीज उसको जितना हो सके उसको हम सिंपल वे में बनाने की ट्राई कर रहे हैं। अब चलिए आगे चलते हैं। अब मैं आ गया, अब ये देखिए मैंने इसमें क्या लिखा है यहाँ पे, नोट्स नंबर, फिर मैं नोट्स पे आ गया। नोट्स में भी आप एक चीज देखिए, कैलकुलेशन ऑफ, किसकी कैलकुलेशन कर रहा हूँ उसको अंडरलाइन कर दिया, यहाँ भी रुपीज का सिंबल, ये छोटी छोटी चीजें ना बहुत दिक्कत कर जाती है। अब मेरे को जैसे कई बार क्या होता है, क्वेश्चन रीड करते हुए मैं लिख लेता हूँ भाई, एच किसकी बैलेंस शीट बनानी है, किस टाइम पीरियड में क्या क्या दिक्कत है, किस कंपनी की है, हर चीज़ यहाँ लिखी हुई मिलेगी आपको। Notes related to P H, और कोई भी यहाँ पे थाउजेंड के लिए के यूज नहीं किया, फुल फॉर्म यूज किया। बिल्कुल पहला क्वेश्चन जितना हो सके उतना बेस्ट मैनर में दो, इतना भी नहीं इन्वॉल्व हो जाना कि आपका टाइम निकल जाए। एक क्वेश्चन के लिए हमें थर्टी सिक्स मिनट्स मिलती है और मैं रिकमेंड करूंगा कि ट्वेंटी फाइव मिनट्स में करिए, ताकि कहीं आगे स्ट्रगल होने वाला है हम उसमें कंपेंसेट कर सके, एट दी एंड हम रिवाइज कर सके अपने पेपर को, अपनी गलतियों को आइडेंटिफाई कर सकें। अब इसमें देखो मैंने एक जगह गलती कर दी थी यहाँ पे कैलकुलेशन की। अब आप एक चीज़ देखो ध्यान से, आपको एक चीज़ नोटिस करने को मिलेगी। अब ये देखो इसने यहाँ पे मेरी गलती पे क्रॉस किया हुआ, बट ऑन the other यहाँ टिक भी किया हुआ है। तो ऐसा नहीं कि गलतियों पे रुक जाना, कहीं ना कहीं हमें स्टेप मार्किंग और बेनिफिट मिल जाता है। तो यहाँ पॉइंट फाइव मिला हुआ है। तो ऐसे ही स्टेप मार्किंग बहुत बेनिफिट्स हो जाती है। देखिए हर जगह चेक किया हुआ है, ऐसा नहीं बोल सकता कि मैं उसने कहीं लिमिटेड जगह चेक किया है। जो पार्ट उसमें गलत लगा क्रॉस। अभी देखिए डिफरेंस आया था मेरे अकाउंट्स के पेपर में। अब डिफरेंस होता है थ्योरी। अब थ्योरी में कहीं जने क्या करते हैं, बेसिस लिखते ही नहीं है, सीधा यहाँ कि पार्टनरशिप में ये है या फिर ये लिखा हुआ है, लिमिटेड में ये लिखा हुआ है, मतलब बिल्कुल खिचड़ी पका देते हैं। फिर एक्सपेक्ट करते हैं मेरे को फुल नंबर मिले। ये चार का था, मेरे को चार में से चार मिले। क्यों? क्योंकि पार्टनरशिप और एलएलपी के बीच में डिफरेंस लिखना था, मैंने इसमें एक बेसिस का बना दिया। उस बेसिस में मैंने लिख दिया इसके ऊपर लो कौन से है यहाँ पे, फिर ये सक्सेशन, ओनरशिप, लिमिटेड, मतलब एक बेसिस का पॉइंट बना के मैंने उसका ऊपर इंप्रेशन डाल दिया कि मेरे को सब पता है, बट एक अलग से आइडेंटिफिकेशन के लिए सब चीजें कर दी गई है। अब ये देखिए मेरे बीच में हल्की सी गलती होगी, बट स्टेप वाइज नंबर है। अब ये देखिए हर चीज़ टिक होते जा रही है। अब मैं इसमें लास्ट में आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे दिखाना चाहता हूँ। थ्योरी में सेम चीज़ें चलते हैं कि आपके एडवांस अकाउंट्स में स्टेप के नंबर होते हैं, और जितना हो सके तो आपको लगता है कि भाई मेरा मेन आंसर ये है तो आप इसको वो कर दो बुलेट। अभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का आ गया, देखो फाइव नंबर है, प्रैक्टिकल था एज पर ए एस ट्वेंटी। पहले मैंने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का लिख दिया, फिर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नाम भी मेंशन कर दिया। वही चीज़ मैं आपको बोलूँ, नाम मेंशन करोगे आपको एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेंगे, एक इंप्रेशन चला जाता है कि हाँ आपको नॉलेज है इस चीज़ की। फिर मैंने बाद में क्या किया इसमें, जैसे मैंने यहाँ पे बेसिक और डाइल्यूटेड दोनों निकाल दी, बट एक सिंप्लिसिटी के लिए एक अलग सा टेबल दे दी कि भाई देख मेरे बेसिक इतनी आई है, डाइल्यूटेड इतनी आई है, और यहाँ पे मैंने आंसर भी लिख दिया। ताकि यार देखो जितनी सिंपल मैं आपको बोलूँ, जितना सिंपल आप उन्हें देंगे वो कहेगा मेरे पास ये बकेट रखी है मार्क्स की, ले आ जा बेटा, ले जा मेरे से मार्क्स। तो वही चीज़ है, अकाउंट्स में एग्जाम्पशन लाना कोई मुश्किल टास्क नहीं है। ऑन दी अदर हैंड बस आपको अपनी फुल डेडिकेशन से अपना पेपर अच्छे तरीके से करके आना है। अभी देखिए सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन था, इसमें मेरे को क्या था, रिडक्शन का था ये, तो इसमें क्या था मेरे को आता नहीं था कि मतलब आखिरी में मैं स्टक हो गया था कि यार मैं करूँ क्या, बीस नंबर का क्वेश्चन मैं छोड़ नहीं सकता। दूसरा चैप्टर मैं दिमाग में बिठा के आया था क्योंकि मेरे को भी उल्टी सीधी वीडियो देखनी थी कि चैप्टर नहीं आता छोड़ दो ये। मैं आपको बोलूँ कुछ नहीं छोड़ के जाना अकाउंट्स में खासकर। तो जब मेरा दिमाग बिल्कुल घूम गया था, बट यार बीस नंबर का क्वेश्चन उल्टी सीधी एडजस्टमेंट दे दी उसने, तो करूँ क्या।
मैंने कुछ नहीं किया, आंखें बंद की, जितना क्वेश्चन आता था उतना मैं इसको चलाता गया। आप इसमें आखिरी में लैंग्वेज देख लीजिए, मेरी लैंग्वेज शायद समझ भी ना आए, बट मैं जैसे तैसे करके यहाँ देखो सीधी कैलकुलेशंस यहाँ पे डाल दी, शो कर दिया, जो मेरे पे आखिरी में समझ आया कि जो जनरल एंट्रीज है यहाँ देखो वर्किंग नोट्स में मैंने कैलकुलेशन, क्योंकि मेरे पे आखिरी में शायद पंद्रह मिनट थी, मेरे को अब भी रिमेंबर आ रहा है, तो इसमें मेरा मैक्सिमम आंसर ठीक हो गया। और मैं इस सिक्सटीन नंबर्स को अपना लक मानता हूँ कि यार उस वक्त मैंने दिमाग चलाया कि पंद्रह मिनट में दिमाग, देखो आखिरी में कहीं जने प्रेशराइज हो जाते हैं, प्रेशराइज करके अपने पेपर को गलत कर लेते हैं। पेपर को गलत नहीं करना, क्योंकि देखो हर गेम माइंड का है, आपका माइंड में माइंड टेस्टिंग होती है। कुछ जने बोलते हैं कि icai मॉड्यूल में गलत आंसर है, देखो यार रट्टाफिकेशन हर जगह होती है, मेडिकल में भी रट्टा चलता है, यूपीएससी में भी हिस्ट्री का क्या काम है, आजकल हमें क्या पता राजा महाराजा क्या करके गए, बट याद करके मेमोरी पावर, ऐसे कुछ गलत चीजें होती हैं, बट वो आपका माइंड भी टेस्ट हो जाता है कि आपको कितनी चीजें याद है। अब मैं इसमें एक लास्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप देना चाहता हूँ, एक नहीं दो देना चाहूंगा। पहला, icai के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चंस को दोबारा कर लेना। अब इसका काउंटर क्वेश्चन आता है कि मैंने टीचर्स का मॉड्यूल किया, क्या मेरे को स्टडी मटेरियल की जरूरत है? यार एक बार कर लेगा, कुछ नहीं जाएगा तेरा। बट मैं इसमें एक चीज अलग से, ये सिर्फ मैं ही रिकमेंड करता हूँ कि आप अपने स्टडी मटेरियल के देख के लिखिए, चीटिंग करिए, क्वेश्चन को पढ़िए और फुल कॉपी पेस्ट कीजिए, ताकि आपको पता चलेगा icai क्वेश्चंस में मांग क्या रहा है और हमें आउटपुट कैसा देना उसे। उस चीज का अंदाजा होना बहुत जरूरी है लाइफ में। सेकंड चीज क्या बोलता हूँ कि अगर आप कॉपी पेस्ट करेंगे आपको पता चलेगा फॉर्मेट, फॉर्मेट में क्या होता है, particulars, ledger folio, debit, credit, debit के साइड में अमाउंट का सिंबल। ये छोटी छोटी गलती आधा आधा एक नंबर लेकर डुबा देती है हमें। मैं आप भी बोल रहा हूँ अकाउंट्स में 80 का टारगेट लेके चलना है और 80 ला के दिखाने हैं। जितने अच्छे नंबर होंगे उतना आपका सीवी आगे एनहांस करेगा। और मैं आप भी बोल रहा हूँ कि अकाउंट्स आपको इसका लो और टैक्स में बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा आने वाले टाइम में। आप पोस्ट रिजल्ट आगे बोलोगे भैया थैंक यू आपने बताया। तभी बोलो कि छोड़ के कुछ नहीं जाना। अब आप देख सकते हैं आपके सामने कि मेरा 16 मार्क्स का पेपर लास्ट के 15 मिनट में इतना दिमाग खराब हो गया था कि मैं करूं क्या। अगर मैं छोड़ देता मेरे 45 नंबर आते और शायद मैं अटक जाता ग्रुप में, क्योंकि मेरे हमेशा प्रैक्टिकली अच्छा था, थ्योरी में मेरे 45 या 60 50 के आसपास रहते थे, तो मैं प्रैक्टिकल में बैलेंस करता था। अगर मैं इसको छोड़ देता मैं फेल हो जाता दोबारा, आज मैं आपके सामने ये वीडियो ना बना रहा होता। तब आप देख लीजिए क्या बेनिफिट होता है। एक तो माइंड का गेम है, पेपर में कभी भी टेंशन नहीं लेनी, जो होएगा भगवान देखे जाएंगे। भोलेनाथ जी का नाम लीजिए, अपने अल्लाह का नाम लीजिए, जो भी आपका, अ, धर्म है उसके अकॉर्डिंग। तो आप अपने जैसा हो सके अपना बढ़िया बेस्ट दीजिए, माता पिता के पैर छू के जाना। All the best, thank you guys.